Hello dear friends, welcome back to Soumen Nath YouTube channel. और चलिए झटपट देख लेते हैं, बहुत ही एक खुशखबरी है। MAKAUT का जो FORM FILLUP आप लोग ईगरली वेट कर रहे हैं उसके लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, लेकिन हाँ कुछ चीज़ें हैं जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और इस इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है ये अगर आप मिस कर जाते हैं तो बाद में जाके आप लोगों को प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन हाँ ये मैं पहले आप लोगों को रिमाइंडर कुछ देता देना चाहता हूँ। पहले देख लीजिए ये जो FORM FILLUP है, ये FORM FILLUP एक्चुअली जो एंड सेमेस्टर, एंड सेमेस्टर का मतलब है जो स्टूडेंट्स फाइनल ईयर में है, अगर थ्री इयर्स ग्रेजुएशन हो, जो लोग फिफ्थ सेमेस्टर में है यानी कि लास्ट थर्ड ईयर में है उन लोगों के लिए है, जो लोग बीटेक हैं फोर्थ ईयर में है उन लोगों के लिए है, और जो लोग फाइव इयर्स ग्रेजुएशन कर रहे हैं उन लोगों के लिए, जिन स्टूडेंट्स फिफ्थ ईयर में उन लोगों के लिए है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं। और सिर्फ और सिर्फ ये ऑड सेमेस्टर के लिए अभी नोटिफिकेशन जारी किया गया है, और जिन लोगों का इवन सेमेस्टर में Backlog है उन लोगों का Backlog का भी नोटिस बहुत जल्दी आएगा, लेकिन निराश मत होइए, आप लोगों को जब भी नोटिस मिलेगा मैं बताऊंगा। लेकिन यहाँ पे कौन-कौन सा चीज़ इंपॉर्टेंट है आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। चलिए उसके बारे में एक दफ़ा बात कर लेते हैं। देखिए पहले तो ये है कि ये सिर्फ ऑड सेमेस्टर के जितने सारे स्टूडेंट्स हैं, फाइनल ईयर के जितने सारे स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के लिए ये नोटिफिकेशन है। और ये नोटिफिकेशन, अ, ये कहा गया है कि आप इसको कैसे फिलअप करेंगे। आपका जो स्टूडेंट लॉगिन है, स्टूडेंट लॉगिन में ये आपका फॉर्म अवेलेबल होगा। अगर आपका स्टूडेंट लॉगिन में ये फॉर्म नहीं अवेलेबल होता है तो आपको क्या करना है, बहुत ही जल्दी अपना जो कंसर्न कॉलेज है वहाँ पे जाके बात करना है, वरना ये फॉर्म आप फिलअप कर नहीं पाएंगे तो मिस हो जाएगा। दूसरा जो बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है कि Backlog जिन लोगों का है और Regular जो कैंडिडेट हैं इन दोनों का सेपरेट, यानी कि आप लोगों को अलग-अलग FORM FILLUP करना पड़ेगा। तो ये मैं कह देना चाहता हूँ, जिन लोगों का Backlog है उन लोग Backlog में जाके चेक कीजिएगा लॉगिन में, और जिन लोगों का स्टूडेंट्स Regular है उन लोगों का Regular में चेक करना पड़ेगा। तो इसके अलावा बाकी जो प्रोसीजर है वो आपको पहले FORM FILLUP करना पड़ेगा, वैसे ही नॉर्मल जैसे होता है, उसके बाद उसका, अ, प्रिंट लेके उसको कॉलेज में आप लोगों को सबमिट करना पड़ेगा। तो इसके बारे में बाकी जो डिटेल्स कहा गया है यहाँ पे, तो नीचे मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि देखिए availability of forms and submission of application form by the candidates 27 तारीख से यानी कि फरवरी 27 से आप लोगों को Regular और Backlog दोनों के लिए एप्लीकेबल होगा ये।
तो आपको तब चेक कर लेना है कि आपका फॉर्म अवेलेबल हो रहा है कि नहीं। ये मैं बार बार बोल रहा हूँ आप लोगों को, ये ध्यान पे रखिए आपका फॉर्म अवेलेबल हो रहा है कि नहीं। दूसरा जो है लास्ट डेट जो है बहुत ही करीब है, यानी कि थर्ड सेकेंड मार्च के अंदर आप लोगों को फॉर्म फिलअप जो है ऑनलाइन सबमिशन कर देना है। और उसके बाद तीन तारीख तक लास्ट डेट जो कंफर्मेटरी होता है फॉर कॉलेजेस आप देगा एलिजिबल जो स्टूडेंट्स है जिन लोगों का, यहाँ पे आप लोग जानते हैं कि अटेंडेंस का एक चक्कर चल होता है यहाँ पे, तो अटेंड पूरा क्लियरेंस कॉलेज से मिलने के बाद फिर आप लोग एक चार टू थाउजेंड एंड यहाँ पे देखिए ये एक से चार तारीख जो दिया गया है, यानी कि फर्स्ट से चार मार्च मार्च तक आप लोग जो फीस है वो फीस दे पाएंगे। और उसके बाद जो पाँच से जो छः तारीख है submission of online fees by colleges, अगर आप किसी तरह ऑनलाइन फ़ीस पे नहीं कर पाते मार्च महीने के एक से चार तारीख तक, तो कॉलेज ये पाँच से छः तारीख तक आपका फॉर्म जो फीस है वो फीस दे सकता है। और इसके लिए आपको कॉलेज से बात करना पड़ेगा जिस कॉलेज में आप पढ़ते हैं। और इसके बाद 10 तारीख जो है मार्च का tentative date for generation of admit card, आप लोगों का एडमिट कार्ड जनरेशन हो जाएगा। और इसके बाद 12 से 26 जो मार्च है उसमें आपका जो डेट्स है for end semester theory examination वो पूरा डिटेल्स आप लोगों को मिल जाएगा। और जिन लोगों का शायद प्रैक्टिकल है उन लोगों के लिए ये मैं ये कहूँगा कि आप लोग वेट कीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए एक अलग सा नोटिफिकेशन आ ही जाएगा। उसमें जो प्रैक्टिकल पेपर्स हैं वो ऑनलाइन में ही लिया जाएगा, जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था, तो इसमें उस आप लोगों का मार्क्स आ जाएगा। और ये जो कैंडिडेट्स हैं Regular, उनके लिए बारह सौ रुपये लग रहा है, और बैक पेपर्स जिन लोगों का है उन लोगों को थाउजेंड रुपीज़ लग रहा है। तो इसके अलावा अगर कोई क्वेरी है आप लोगों को के मन में तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। लेकिन हाँ, एक बात यानी कि तीन बात यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। एक तो है आपका देखना, ये देखना कि आपका फॉर्म अवेलेबल है कि नहीं। अगर अवेलेबल नहीं होता है तो इमीडिएटली सत्ताईस तारीख को कॉलेज को इन्फॉर्म कीजिए, और अगर अवेलेबल है तो फॉर्म फिलअप कीजिए। Regular जिन लोगों का है वो तो फॉर्म फिलअप करेंगे ही। जिन लोगों का Backlog यानी कि इवन पास आउट जो स्टूडेंट्स हैं, अगर फिफ्थ सेमेस्टर में आप लोग का Backlog था और किसी वजह से आप अटके हुए हैं तो भी आपको देखना पड़ेगा Backlog में आपका फॉर्म आ रहा है कि नहीं। अगर आ रहा है तो बहुत ही बढ़िया है, लेकिन नहीं आ रहा है तो आप लोगों को कॉलेज से बात करना पड़ेगा। तो इसके साथ बाकी जो जैसे जैसे अपडेट मिलता जाएगा मैं देता जाऊंगा। लेकिन हाँ, एग्ज़ाम लेके चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऑनलाइन जो एग्ज़ाम होगा बहुत ही स्मूथ होगा आप लोगों का, और यूनिवर्सिटी एक डेमो एग्ज़ाम कंडक्ट करा देता है, उसमें आप बैठ सक बैठेंगे और उसके लिए पूरा University आपको तैयार कर देगा कैसे एग्जाम देना है। तो you need not to worry because MAKAUT is very student friendly. So आप लोग बहुत दिन से सब्र कर रहे थे इस नोटिस का, तो आप लोगों का आ गया ये नोटिस। हाँ, और एक बात कि जो जो स्टूडेंट्स यानी कि अभी फर्स्ट ईयर में है, फर्स्ट सेमेस्टर में है, और जिन लोगों का यानी कि सेकेंड ईयर में है, जो लोग अभी थर्ड सेमेस्टर का स्टूडेंट्स जिन लोग हैं उन लोगों के लिए भी नोटिस बहुत जल्दी आने वाला है। So you need not to worry. With this I come to end. अगर ये चैनल अच्छा लगता है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, thank you very much. Have a nice time. Bye bye.